हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम क्लास फिफ्थ के सब्जेक्ट इंग्लिश के नेशनल अचीवमेंट सर्वे टेस्ट को सॉल्व करेंगे, जो कि नॉर्थ दिल्ली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के द्वारा दिया गया है। तो शुरू करते हैं। पार्ट फर्स्ट है रीड द फॉलोइंग पैसेज, दिए गए पैसेज को पढ़िए and answer the given questions, और दिए गए क्वेश्चंस के आंसर दीजिए। In ancient times message were sent by pigeons, पुराने समय में संदेश कबूतरों के द्वारा भेजे जाते थे। When it comes to messenger pigeons, और जब कबूतर संदेशवाहकों की बात हो रही है, how can we forget the humans, हम उन ह्यूमंस को कैसे भूल सकते हैं। Who carried the mail from such time, जो ऐसे समय में संदेश लाया करते थे। When the means of communication and transport were very limited, जब संचार के साधन बहुत ही कम मात्रा में थे। It is being talked about those workers, यह बात उन वर्कर्स के बारे में हो रही है। Who kept on doing the work of sending letters to the people on foot, जो पैदल जाकर ही लोगों को उनके पत्र पहुंचाने का कार्य करते थे। The kings and maharajas used to have harkaras horseman, जो राजा और महाराजा होते थे उनके पास घुड़सवार और हरकारे हुआ करते थे। The harkaras not only had to reach all kinds of places, हरकारों को न केवल सभी प्रकार के स्थानों पर पहुंचना होता था, but also had to protect the mail, बल्कि उस संदेश को भी सुरक्षित रखना होता था। There was always the fear of being hit by robbers और वाइल्ड एनिमल्स, उन्हें हमेशा जंगली जानवरों और डाकुओं का खतरा होता था। इवन टुडे, आज भी the Indian postal service depends on the workers to deliver mail to inaccessible and mountainous areas. आज भी भारतीय डाक सेवा दुर्गम व पहाड़ी इलाकों तक डाक पहुंचाने के लिए हरकारों पर निर्भर करती है। There are many places like Padam Zanskar in the Ladakh section of Jammu and Kashmir where the harkaras deliver the mail. Jammu Kashmir के लद्दाख खंड में पदम जंस्कार जैसी कई जगह हैं जहां हरकारे डाक पहुंचाते हैं। Nowadays new and faster means of sending messages have become easily available. आजकल तो संदेश भेजने के लिए नए नए और तेज साधन आसानी से उपलब्ध हो गए हैं। Aeroplanes, ships and other means are being used in distributing mail. डाक बांटने में हवाई जहाज, पानी के जहाज और अन्य बहुत से साधन इस्तेमाल किए जा रहे हैं। The postal department is also delivering letters, money order as well as emails, greeting card etcetera to the people. डाक विभाग भी पत्र, मनी ऑर्डर के साथ साथ ईमेल, बधाई कार्ड आदि लोगों तक पहुंचा रहा है। Now question is, which bird was used to send message in ancient times? पुराने समय में किस बर्ड के द्वारा संदेश भेजे जाते थे? तो बच्चों यहाँ पर ऑप्शन है पीकॉक, बर्ड, पिजन, पैरट। तो बच्चों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड, पिजन, कबूतर यूज किए जाते थे। Next is the man who used to do the work of delivering letters to the people on foot were called. जो आदमी पैदल ही आम आदमी तक चिट्ठी पत्री पहुंचाने का कार्य करता था उसे क्या कहते थे? तो बच्चों यहाँ पर ऑप्शन है चेयरमैन, हरकाराज, किंग और महाराजा। तो बच्चे इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड, हरकाराज।
Next is what were the harkaras always afraid of. हमेशा हरकारों को किस चीज़ का डर बना रहता था? ऑप्शन है robbers and wild animals, horseman, congratulatory card, pigeons. तो बच्चों इसका सही आंसर है option number first, robbers and wild animals, जंगली जानवरों का और डाकुओं का। नेक्स्ट इज इनएसेसिबल मीन्स। बच्चों इस वर्ड का मीनिंग क्या है? ऑप्शन है इजी टू रीच, पहुंचने में आसान, हार्ड टू रीच, पहुंचने में कठिन, where it can be reach, जहां पर पहुंचा जा सके, कांट कम फ्रॉम, ये जहां से आया ना जा सके। तो बच्चों इसका करेक्ट आंसर है हार्ड टू रीच, पहुंचने में बहुत ही कठिन। नेक्स्ट है the one who carry the message is called. संदेश को ले जाने वाले व्यक्ति को क्या कहा जाता था? ऑप्शन है freight carriers, messenger, driver, pilot. तो बच्चों इसका करेक्ट आंसर है option number second, messenger. Now part two, read the following conversation carefully. दी गई इस वार्ता को ध्यान से पढ़िए and answer the given questions, और दिए गए क्वेश्चंस को आंसर दीजिए। तो बच्चे यहाँ पर फर्स्ट है Tinsu, well how are these flowers. Tinsu ने कहा है अच्छा ये फूल कैसे हैं। Mimi, oh I nearly forgot, मैं तो भूल ही गया था। माय मदर हैज सेड, मेरी माँ ने कहा था, that Coco's mother bought a vase from the shop yesterday, कि कोको की मदर ने कल दुकान से एक फूलदान खरीदा था। She has sent these flowers to be kept in that vase. उन्होंने इन फूलों को उस फूलदान में रखने के लिए भेजा है। लुक्स हेयर एंड देयर, इधर उधर देखता है। He sees a vase on top of the cupboard, वह अलमारी के ऊपर एक वास को रखे हुए देखता है। That vase is on the cupboard, वह वास अलमारी के ऊपर है। Tinsu, give it to me, इन्हें मुझे दे दो। I keep them in a vase, मैं इन्हें वास में रखूंगी। Tinsu takes flowers in her hand, Tinsu अपने हाथ में फूलों को ले लेती है। शी स्टार्ट्स गेटिंग अप, अब वह उठने लगती है। कोको, नो नो मिमी, नहीं नहीं Mimi. Mimi, you just scared me, तुमने तो मुझे डरा ही दिया। Coco, these flowers, these flowers, ये फूल, ये फूल। My mother is allergic to this flowers, मेरी मदर को इन फूलों से एलर्जी है। Whenever she sees this flower, जब वह इन फूलों को देखती है, pimples come out on her body, तो उनके शरीर पर फुंसियाँ निकल आती हैं। Tinsu, oh I didn't know about that, मुझे तो इसके बारे में पता ही नहीं था। वेल अच्छा, I will take these flowers back, इन मैं इन फूलों को वापस ले जाऊंगा। कोको साइंग टू सेल्फ, चैन की सांस लेकर खुद से ही। How many lie do I have to tell to save my loaves of bread, मुझे अपनी रोटियों को बचाने के लिए कितने झूठ बोलने पड़े। Now question is who brought the flowers, फूल कौन लाया? Options are Coco, Mimi, Tinsu, mother. Answer is Mimi. Next is where was the vase kept, वास कहाँ रखा हुआ था? Options are on the roof, छत पर, ऑन द कपबोर्ड, अलमारी पर, बिहाइंड द डोर, दरवाजे के पीछे, ओवर द डोर या फिर दरवाजे के ऊपर। Correct answer is option number second, on the cupboard. Next is Coco's mother is allergic to. Coco की मदर को किससे एलर्जी है? ब्रेड, बटर, फ्लावर्स और फ्रूट। तो बच्चे इसका करेक्ट आंसर है फ्लावर्स, फूलों से। Next is which of the following is the I in I nearly forgot. इनमें से बच्चों आई नियरली फॉरगॉट, इनमें से आई क्या है? एडजेक्टिव है, एक्शन है या फिर नाउन है या प्रोनाउन है? तो बच्चों आंसर है option number four, this is a pronoun. Next is how was Mini scared. Mimi कैसे डर गई थी? Options are by giving flowers, Mimi के फूल देने से, stop suddenly by Coco, Coco द्वारा अचानक रोकने से, by placing flowers in a vase by Tinsu या फिर तिंसु द्वारा फूलदान में फूल रखने से, हाइडिंग ब्रेड बाय कोको या फिर कोको द्वारा रोटी छिपाने से। तो बच्चों इसका करेक्ट आंसर है option number second, stop suddenly by Coco. Now part three, read the following passage and answer the questions. अब इस पैसेज को पढ़िए और क्वेश्चंस के आंसर दीजिए। In the middle of January, जनवरी के मध्य में some of the other festival related to crops are celebrated in almost all the provinces of India. लगभग इंडिया के सभी भागों में फसलों से जुड़े हुए त्यौहार मनाए जाते हैं। सम पीपल शेयर हैप्पीनेस, कुछ लोग खुशियां शेयर करते हैं। When the crops are ready, जब फसल तैयार हो जाती है। While some people are happy, और कुछ लोग जो हैं खुश होते हैं, इन द होप, इस आशा में, दैट नाउ कि अब the frost will be less, कि जो कोहरा है वो कम होगा, due to the increasing heat of the sun, और सूर्य की गर्मी बढ़ने के कारण the crops in the field will grow faster, कि जो खेतों में फसल है वो अब तेजी से बढ़ेगी। All the provinces and regions have their own colour and their own style. सभी प्रांतों में और इलाकों में अपना अपना रंग होता है, अपनी अपनी सभी की स्टाइल होती है। ऑन दिस डे, इस दिन पर everyone expresses the hope और good yields and the joy of crops for bringing them home. इस दिन सब लोग अच्छी पैदावार की उम्मीद और फसलों के घर में आने की खुशी का इजहार करते हैं। मकर संक्रांति और तिल संक्रांति इन उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, Bihu in Assam, Onam in Kerala, Pongal in Tamil Nadu, Lohri in Punjab, Sarhul in Jharkhand, kite festival in Gujarat are all festivals associated with farming and crops. Uttar Pradesh, Bihar, Madhya Pradesh में मकर संक्रांति या फिर तिल संक्रांति, असम में बिहू, केरल में ओनम, तमिलनाडु में पोंगल, पंजाब में लोहड़ी, झारखंड में सरहुल, गुजरात में पतंग का पर्व सभी खेती और फसलों से जुड़े त्यौहार हैं।
They are celebrated at different times from January to mid April. ये जनवरी से मध्य अप्रैल तक अलग-अलग समय में मनाए जाते हैं। Now question is, in the middle of which month some festival related to crops are celebrated in almost all the provinces of India? किस माह के मध्य में, माह मीन्स महीने में, किस महीने के मध्य में भारत के लगभग सभी प्रांतों में फसलों से जुड़े कोई न कोई त्यौहार मनाए जाते हैं? तो बच्चों ऑप्शन है जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, जनवरी में। Next is, which of the following festivals is not associated with crops? इनमें से कौन सा त्यौहार फसलों से जुड़ा नहीं है? Options are Lohri, Pongal, Onam, Rakshabandhan. तो बच्चों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर्थ, रक्षाबंधन, जो कि किसी भी क्रॉप फेस्टिवल से रिलेटेड नहीं है। Next is, some people rejoice in the hope that, कुछ लोग इस आशा में खुश होते हैं, the frost will be less, कि जो कोहरा है, ठंड अब कम होगी। It will rain now, अब बारिश होगी। Now the seeds will be sown, अब बीज बोए जाएंगे। They no longer have to work, अब उन्हें अधिक कार्य नहीं करना पड़ेगा। तो बच्चों आंसर है option number first, the frost will be less, कि जो कोहरा है, ठंड है, वो कम होगा। Next is, what is the festival related to harvest called in Jharkhand? Jharkhand में फसल से जुड़े त्यौहार को क्या कहते हैं? Options are Onam, Pongal, Sarhul, Lohri. तो बच्चों इसका करेक्ट आंसर है Sarhul. Next is, what will be the effect on the crop due to the increasing heat of the sun? सूरज की गर्मी बढ़ने से खड़ी फसल पर क्या असर पड़ेगा? ऑप्शंस हैं इट विल ग्रो फास्टर, यह तेजी से बढ़ेगी। इट विल बी स्पॉइल्ड, यह नष्ट हो जाएगी। इट विल फ्लो, या ये बह जाएगी। इट विल डिक्रीज, या फिर ये छोटी हो जाएगी। तो बच्चों इसका करेक्ट आंसर है option number first, it will grow faster, यह तेजी से बढ़ेगी। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.